पिछले कई दिनों से कथावाचक प्रदीप मिश्रा और प्रेमानंद महराज के बीच चल रहे मतभेद ने सोशल मीडिया पर लोगों को भी दो धड़ों में बाट दिया है। एक धड़ा प्रेमानंद के सपोर्ट में है तो वहीं दूसरा धड़ा प्रदीप मिश्रा के समर्थन में है। हमारा सर्वस्व हैं। श्रीडाधरानी वो हैं जिनकी चरणरज को ब्रह्मा, शिव, शुक, सनकाधी भी प्रणाम करते हैं। इसी बीच सोशल मीडिया पर एक दावा भी किया गया जिसमें दोनों कथा वाचकों के बीच मध्यप्रदेश सरकार में कैबिनेट मंतरी कैलाश विजय वरगिय सुलह की बात सामने आई। अब इस सुलह की बात का खंडन करते हुए प्रेमानंद महराज के शिष्य ने क्या कुछ कहा आईए सुनते हैं। और ना ही दोनों के बीच में कोई किसी भी प्रेकार की सुलह हुई है। जो ये न्यूज वाइरल हो रही है कि पूझ श्री महराज जी के बीच में और प्रदीव मिश्वा जो कि भागवता चाह रहे हैं। आपस में सुलह कराई गई है। ऐसा कोई भी तथ्य नहीं है क्योंकि पूझ महराजी फोन रखते ही नहीं है। और हम दोनों के पास ये सारी जिम्मेदारी है कि कोई भी फोन कॉल आएगा तो हमारे पास में आएगा पूझ महराजी पास डिरेक्ली कोई बातचीत नहीं पहुचा ही जा सकती है। तो ये जो न्यूस वाइरल हो रही है इसके कोई ताथ्य नहीं है तो आप से प्रतना है। पेनल्स पे और वेबसाइट्स पे इसका खंडल किया था कि यह फेक न्यूस है तौब टीम लोकमंगल